Hello friend, कैसे हो? तो फ्रेंड इस video में आपसे बात करने वाला हूँ कि Redmi Note 8 को यहाँ पर जो Redmi Note 8, Redmi Note 7 Pro और काफ़ी और डिवाइसों के बारे में बात करने वाला हूँ जिनको जो Android 11 का update यहाँ पर मिलने वाला है और काफ़ी डिवाइसों को जिनको मिल चुके हैं उनके बारे में बात करेंगे। फ्रेंड जैसा कि आपको पता है यहाँ पर एक लिस्ट आ चुकी है। ये जो लिस्ट है बहुत अच्छी लिस्ट है, बहुत अच्छी ये वेबसाइट है टेकदीप नाम से, जो कि काफ़ी अच्छी लिस्ट है यहाँ पर जो जारी करती है। तो फ्रेंड यहाँ पर देख लीजिए, ये जब लिस्ट जारी की गई थी, अभी ये कंफर्म हो चुका है। मैं आपको ये एक दिन लेट अपडेट दे रहा हूँ क्योंकि जो है सुबह दुकान जाना, शाम को आना, फिर भूल जाता हूँ कभी कभार, और कभी कभार video बना भी देता हूँ। तो यहाँ पर फ्रेंड जो इस लिस्ट के अंदर पहले Redmi Note 8 को जो ऐड नहीं किया गया था, पहले यहाँ पर ये लिखा हुआ रहा था कि Redmi Note 8 को Android 11 का update यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन अभी इस लिस्ट को जो अपडेट किया गया और अपडेट करने के बाद इस डिवाइस इस लिस्ट के अंदर जो Redmi Note 8 को जो ऐड कर दिया गया, इसको 23 नवंबर को यहाँ पर जो अपडेट किया गया इस लिस्ट को, और इसके अंदर Redmi Note 8 को जो ऐड कर दिया गया, जिससे कि आपको पता है कि Redmi Note 8 के लिए MIUI sorry Android 11 का update 100% रिलीज किया जाएगा और इसका लेटेस्ट अपडेट ये निकल कर आ रहा है। यहाँ पर मैं लिस्ट दिखा देता हूँ। देखिए Redmi Note 9 Note series के सारे डिवाइसेस हैं लगभग, लेकिन यहाँ पर जो नया डिवाइस ऐड किया गया है वो है Redmi Note 8, Redmi Note 8T। इन डिवाइसों को Android 11 का अपडेट Redmi 9 Prime को भी मिलेगा। Redmi 9 Prime के यूजर हो आप तो आपको भी ये Android 11 का अपडेट देखने को मिलेगा। मिलेगा कब इसके बारे में कोई पता नहीं है, लेकिन देखने को मिलेगा। Redmi Note 8 की लेटेस्ट अपडेट ये Android 11 को लेकर इसकी इंटरनल टेस्टिंग है जो स्टार्ट हो चुकी है और हो सकता है ये डिवाइस आपको विद इन एक मंथ आपको देखने को मिल सकता है, यानी विद इन वन मंथ आपको ये अपडेट आपके डिवाइस के अंदर देखने को मिल सकते हैं। अभी बात करते हैं Redmi Note 7, Redmi Note 7 Pro को। यहाँ पर जैसा कि लिखा हुआ आ रहा है कि Redmi Note 7, Redmi Note 7s, Redmi Note 7 Pro, Redmi 8, Redmi की जो 7 सीरीज है उसके अंदर जो है इसको इस लिस्ट से है जो बाहर कर दिया गया है, यानी कि device won't get Android 11 update, यानी कि इस इन डिवाइसों को नहीं मिलेगा। लेकिन फ्रेंड मैं कहता हूँ Redmi Note 7 Pro को काफ़ी ज़्यादा चांसेस है Android 11 update मिलने का, और इसका रीज़न ये कि पहले यहाँ पर जो Redmi Note 7s लिखा है या Redmi Note 7 सीरीज लिखी है, उससे पहले Redmi Note 8 को लिखा हुआ था, जिसको अभी यहाँ से हटाकर जो Android 11 की लिस्ट के अंदर शामिल कर दिया गया। तो हो सकता है 99% मैं कहता हूँ, 100% श्योर नहीं कहता, लेकिन 99% Redmi Note 7, Redmi Note 7 Pro को जो Android 11 की लिस्ट के अंदर शामिल किया जाएगा और इनको भी अपडेट रिलीज किया जा सकता है। I hope friend ये video आपको जरूर पसंद आएगा। video पसंद आए video को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन के नोटिफिकेशन को ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिए, जिससे कि मेरे आने वाले प्रत्येक video को नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके।